हेलो जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे चैनल 222 Tarot Hindi Urdu पे। और आज मैं रीडिंग करूंगी currentfeelings of your partner. आपके पार्टनर की इस वक्त currentfeelings क्या है, आप दोनों के रिलेशनशिप में क्या चल रहा है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या होगा आप दोनों के रिलेशनशिप में, ठीक है। ये पार्टनर आपका एक्स लवर हो सकता है, करंट पार्टनर हो सकता है, आप दोनों का, आप दोनों का सोलमेट या ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है, या कार्मिक कनेक्शन हो सकता है। कोई भी कनेक्शन जो आपको इस इंसान के साथ कोई अटैचमेंट फील होती है सोल लेवल पे या हार्ट लेवल पे, या ये इंसान हर 24 घंटे आपके दिमाग पे होता है और आप जानना चाहते हो कि इस इंसान की आपको लेके फीलिंग्स क्या हैं, ये इंसान आपको लेके क्या सोचता है, ठीक है, उनका nextmove क्या होगा आपकी तरफ, वो आपसे इस वक्त क्या कहना चाहते हैं और आपके लिए एडवाइस क्या है, आपको क्या करना चाहिए इस वक्त, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। आ, ये सब लोग देख सकते हैं, आपका कोई भी ज़ोडिएक साइन हो सकता है। ये कलेक्टिव रीडिंग है, इसका मतलब जनरल कलेक्टिव रीडिंग है। जो भी देखेगा अगर आपके साथ रेजोनेट्स करता है तो डेफिनेटली ये आपकी रीडिंग है, अगर नहीं करता तो definitely, um, this message may be is not for you, ये आपके लिए नहीं है। It's okay, it's a general reading. तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग और देखते हैं कि बेसिकली सोलमेट और ट्विन फ्लेम और ऐसे लोगों के लिए होता है जो सेपरेशन में हैं, जो ब्रेकअप में हैं, या जानना चाहते हैं कि इस वक्त उनके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है, ठीक है। um, आपने वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना है चैनल को। नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि जब भी चैनल पे रीडिंग अपलोड हो आप उसी वक्त देखें, कोई चैनल पे रीडिंग मिस ना करें। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं आपके पार्टनर की इस वक्त फीलिंग्स क्या हैं। We have suffering in silence, और फिर मैं आपकी, आपकी एनर्जी भी देखूंगी कि आप क्या फील कर रहे हो पार्टनर के लिए, आपकी इस वक्त लव एनर्जी क्या है इस इंसान को लेके। वी हैव इमोशनल विड्रॉल, ये आपके पार्टनर की एनर्जी है, ओके। फिर हमारे पास है एम्परर, अथॉरिटी फिगर। हम्म, काफ़ी सारे लोगों के लिए ये आपका मैस्कुलिन है। And we have the balance, ये आपके डिवाइन मैस्कुलिन है। Bottom of the deck is a new beginning. मुझे लगता है आपका पार्टनर रेडी है न्यू रिलेशनशिप को बिल्कुल, आ, नए तरीके से स्टार्ट करने के लिए, न्यू बिगनिंग के लिए रेडी है आपका पार्टनर, ठीक है। मुझे लगता है वो रेडी है रिलेशनशिप को, आ, पे वर्क करने के लिए, वो रेडी हैं इस यूनियन के लिए, अगर पहले रेडी नहीं थे, क्योंकि आप देख सकते हो कि उनके कार्ड्स यही बता रहे हैं। तो हो सकता है वो एरीज हों, स्कॉर्पियो, कैप्रिकॉन, लिब्रा, ठीक है, अम, एक्वेरियस भी हो सकते हैं और पाइसिस भी हो सकते हैं, क्योंकि आपके सामने यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे भी सर्कल है और ये भी सर्कल है, ठीक है। तो इसका मतलब कुछ ऐसा कंप्लीट कर रहे हैं आपके पार्टनर, आपका डिवाइन मैस्कुलिन इस वक्त लाइफ में कुछ ऐसा कंप्लीट कर रहे हैं, अपनी लाइफ में बैलेंस लाने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी लाइफ को, आ, कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं with this authority and balance. और नंबर 11 हो सकता है आप 1 1 बहुत देख रहे हो या 4 नंबर, ठीक है, कोई भी नंबर आप ये, लेकिन 1 1 बहुत देख रहे होगे क्योंकि एक स्पिरिचुअल नंबर है, ये आपके डिवाइन काउंटर पार्ट को बताता है, ये आपके सोलमेट, आपके ट्विन फ्लेम, आ, या जो भी इंसान आपका है जिससे आप प्यार करते हो।
ठीक है, उसका साइन दिखाता है। तो डेफिनेटली ये इंसान आपके बारे में सोच रहा है, आपका डिवाइन काउंटर पार्ट है with this with this emperor और यहाँ पे बैलेंस का कार्ड है। ये चाहते हैं कि आपके इस रिलेशनशिप में अब यूनियन लाई जाए, इस रिलेशनशिप को बैलेंस किया जाए। वो चाहते हैं कि अब इक्वल गिव एंड टेक हो इस रिलेशनशिप में, ठीक है। या इस वक्त वो अपनी लाइफ का बहुत ही कंप्लीटिंग साइकिल कंप्लीट करें, जो बहुत इंपॉर्टेंट साइकिल हो सकता है। कुछ लोगों के लिए आपका पार्टनर ऑलरेडी फादर फिगर है, मतलब ऑलरेडी बच्चों के बाप हैं या बच्चों की माँ है, स्पेशली बच्चों के बाप, because we have the emperor father figure. ये इंसान अथॉरिटी फिगर भी हो सकता है, किसी ना किसी तरह लॉ से रिलेटेड, पुलिस, आर्मी, मिलिट्री, कोई पोजीशन हो सकती है, बैंक में, फाइनेंसेस में कोई मैनेजर हो सकते हैं, बॉस हो सकते हैं, खुद का बिजनेस भी हो सकता है, ठीक है। तो काफ़ी अथॉरिटी फिगर है, आ, अपनी लाइफ को हमेशा कंट्रोल में रखते हैं, अपने इमोशंस को हमेशा कंट्रोल में करते हैं। तो इस इंसान के इस वक्त with this emotionally withdrawn, emotions control में है, with this authority and eight of cups. तो या तो ये इंसान आपको छोड़ के चला गया है या आप इस इंसान को, मुझे डेफिनेटली लग रहा है आप दोनों कांटेक्ट में बिल्कुल भी नहीं हो, लेकिन वो चाहते हैं कि आपसे कांटेक्ट करें, आपसे बात करें, इस रिलेशनशिप को बैलेंस किया जाए, क्योंकि with the suffering and silence हो सकता है वो आउटवर्डली दिखा रहे हों कि सब कुछ ठीक है, उनकी लाइफ में सब कुछ ठीक चल रहा है, परफेक्ट चल रहा है, लेकिन इन रियलिटी ये इंसान डेफिनेटली आपके बारे में सोच रहा है, टेंशन में है, इमोशनली विड्रॉल है, इमोशंस के बारे में सोचना नहीं चाहते। हो सकता है इस इंसान ने पहले कहीं धोखा खाया हो तो इसलिए इस इंसान को ट्रस्ट इश्यूज भी हो सकते हैं। बॉटम ऑफ द डेक आपके पार्टनर की तरफ से न्यू बिगनिंग्स है, तो डेफिनेटली ये इंसान एक न्यू बिगनिंग चाहता है, एक नया रिलेशनशिप, रिलेशनशिप को नए तरीके से स्टार्ट करना चाहता है। और मुझे लगता है कि ये इंसान डेफिनेटली आपके साथ रिकन्सिलिएशन के लिए रेडी है। और यहाँ पे फिर वर्ल्ड का कार्ड आता है, तो मुझे लगता है आप दोनों ने एक कंप्लीट साइकिल किया है एक दूसरे के साथ, आपने अपना लेसन सीखा, उन्होंने अपना लेसन लर्न किया। तो ये उन लोगों के लिए है कि जो यूनियन में आने वाले हैं। लेकिन अगर आपके पार्टनर की कोई भी फैमिली इशू है तो इस वक्त वो डेफिनेटली उनका फोकस उन इशूज़ को कंप्लीट करने में है, ना कि आपके साथ रिलेशनशिप में। क्योंकि यहाँ पर वो हो सकता है आप यहाँ पर टेंशन में हो बहुत ज़्यादा कि वो कहाँ हैं, क्यों बात नहीं कर रहे, फीलिंग एक्सप्रेस नहीं करे, क्योंकि वो इमोशनली विड्रॉन है। उनका फोकस इस वक्त उनके इस, इस, इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में, अपनी सक्सेस पे या अपने फैमिली के जो मैटर्स हैं, जैसे मैंने आपसे कहा, अगर वो मैरिड हैं या ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, बच्चों का, बच्चों के बाप हैं या ऑलरेडी उनके ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, तो उनका फोकस यहाँ पे है। अब देखते हैं आपकी एनर्जी इस वक्त क्या है, बहुत ही इंटरेस्टिंग एनर्जी, और फिर देखेंगे रिलेशनशिप में आगे क्या होगा, ठीक है। देखते हैं आपकी एनर्जी क्या है। मैं ये वाले कार्ड देखना चाहूँगी, लव वाले। आपकी एनर्जी इस वक्त क्या है रोमांस एंजल को लेके। वी हैव हनीमून. आप में से काफ़ी सारे लोग डेफिनेटली हनीमून फेज़ का वेट कर रहे हो, आप प्रपोजल का वेट कर रहे हो, शायद आप चाहते हो कि वो आपसे शादी के लिए uh, आपको प्रपोज करें, फीलिंग को एक्सप्रेस करें, uh, लेकिन आपको ये भी पता है कि इस वक्त डिसेप्शन है, आपका पार्टनर इस वक्त अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस नहीं कर रहा। और कुछ लोगों के लिए जैसे मैंने आपसे कहा थर्ड पार्टी है, आपको ऑलरेडी पता है।
And let your friends help you and healing. तो आप में से काफ़ी सारे लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा वीडियोज़ जैसे यूट्यूब पे देख रहे हो, आम, या आप कोई कुछ ना कुछ मेडिटेशन कर रहे हो, आप हील कर रहे हो, कोई ना कोई आपको गाइड कर रहा है, आपके गाइड्स, आपके एंजल्स, आपके फ्रेंड्स, फैमिली और यूट्यूबर्स पे भी आप बहुत सारी वीडियोस देख देख के आपको शायद हीलिंग मिल रही है, आपको एक स्ट्रेंथ मिल रही है, एक करेज मिल रही है आपको कि आपको हील कैसे करना है, आपको अपनी जर्नी को स्टार्ट कैसे करना है, ठीक है। अम, क्योंकि हो सकता है कुछ लोगों के लिए आप दोनों के दरमियान में कार्मिक रिलेशनशिप है, जो एक लेसन था, आपने सीखना था और आपको सीखना चाहिए। और आप में से काफ़ी सारे लोग, शायद ये आपकी एनर्जी भी हो सकती है कि अब आप रेडी हो न्यू बिगनिंग के लिए अपनी लाइफ में। आप में से काफ़ी सारे लोग शायद इस इंसान का वेट भी नहीं कर रहे, क्योंकि आपको शायद अपनी लाइफ में अब न्यू बिगनिंग चाहिए, आपको हनीमून वाला फेस चाहिए, आपको रोमांटिक फीलिंग्स चाहिए, आपको आपका लाइफ पार्टनर चाहिए। अगर इस इंसान ने ऑलरेडी शादी कर ली है और आपको पता है ये नहीं आएगा इंसान, लेकिन कुछ लोगों के लिए ये इंसान के लिए अभी तक आपको वेट है, आपको वेट कर रहे हो और आपको रिकन्सिलिएशन का वेट है। We have new love, या आप में से काफ़ी सारे लोग न्यू लव के लिए रेडी हो, या शायद न्यू लव ऑलरेडी आपकी लाइफ में आ भी चुका है। आप में से काफ़ी सारे लोग आपके पार्टनर वो ऑलरेडी आप उससे, इस इंसान से बात भी कर रहे हो शायद, आ, या इस इंसान ने आपको फीलिंग एक्सप्रेस की हैं, या आप करने वाले हो बहुत जल्द। लेकिन डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि आप में से काफ़ी सारे लोग न्यू लव और न्यू बिगनिंग के लिए रेडी हो अपने, अपनी लव लाइफ में, क्योंकि आपको पता है कि आप किसी का वेट नहीं कर सकते, स्पेशली उस इंसान का जो ऑलरेडी मैरिड है, ऑलरेडी सेटल्ड है, ऑलरेडी रिलेशनशिप में उस इंसान की लाइफ में बहुत कुछ चल रहा है, जो इमोशनली अवेलेबल भी नहीं है आपके पास। तो आप में से काफ़ी सारे लोग न्यू लव और न्यू बिगनिंग्स के लिए रेडी हो, और आपको होना भी चाहिए, क्योंकि आप किसी के लिए अपनी लाइफ को वेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि आपको नहीं पता कि वो इंसान कब आएगा, आएगा भी सही या नहीं, ये भी कोई गारंटी नहीं है। यहाँ पे रिलीजियस फैक्टर है, तो डेफिनेटली आप दोनों के दरमियान में ह्यूज रिलीजियस का डिफरेंस है, बैकग्राउंड है का डिफरेंस है, फैमिली का डिफरेंस भी हो सकता है। यहाँ पे कोई डिपेंडेंसी है, तो आपके पार्टनर या ये रिलेशनशिप अगर को डिपेंडेंट है तो डेफिनेटली आपको इस रिलेशनशिप से हील करना चाहिए, क्योंकि अगर आप जितना एडिक्ट हो, एडिक्शन की तरफ जाओगे, ऑब्सेशन की तरफ, को डिपेंडेंट होगे कि इस इंसान के बगैर ना मैं ज़िंदा रह सकती हूँ, ना मैं खुश रहूँगी, ना मैं खुश रहूँगा, तो डेफिनेटली वो रिलेशनशिप कभी भी यूनियन में नहीं आएगा। क्योंकि रिलेशनशिप हमेशा यूनियन में तभी आता है अपने पार्टनर के साथ जब आप बैलेंस में होते हैं, आपकी लाइफ बैलेंस होती है, आपको डिपेंडेंट नहीं होते कि हाय मैं मरी जा रही हूँ, हाय मैं मरा जा रहा हूँ इस इंसान के बगैर। ऐसी एनर्जी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फिर आपकी वो यूनियन मैनिफेस्टेशन नहीं होगी। आप दोनों यूनियन में आने का बहुत डिफरेंस, बहुत डिफ़िकल्ट होता है चांसेस उस वक्त। आप अपनी लाइफ पे फोकस कीजिए और वो डेफिनेटली अपनी लाइफ पे फोकस करें। उनका और अभी इस वक्त जो मैंने आपको कहा कैरियर का फोकस हो सकता है, फैमिली का उनका इशू कोई और है, ठीक है। अगर आपका डेस्टिनी में मिलना है तो वो डेफिनेटली एक न्यू लव के साथ, एक न्यू बिगनिंग के साथ आपके पास ज़रूर आएंगे। लेकिन अगर नहीं आएंगे तो डेफिनेटली आपको कोडिपेंडेंट इस इंसान पे नहीं होना चाहिए, ताकि आप भी अपना दरवाज़ा खोलो न्यू बिगनिंग्स के लिए।
और आप में से काफ़ी सारे लोगों को फ्री करना चाहिए अपने आप को। ये सोचना नहीं चाहिए कि कब आएगा ये इंसान, कब आएगा कब आएगा, क्योंकि जो लोग इंसान डेली आप लोग देख सकते हो कमेंट्स में भी और मेरे चैनल्स पे भी आपको नज़र आता होगा, या कहीं पे भी लोग आपको यही यही कहते हुए नज़र आ रहे होंगे, नज़र आता होगा नीचे कमेंट में कब आएगा इंसान। तो जब आपको वेट होता है किसी चीज़ का और आप बहुत एडिक्टिव होते हो, हर दिन हर आप उस इंसान की पिक्चर्स देख रहे हो, सोशल मीडिया पे हो, स्टॉक कर रहे हो, स्पाई कर रहे हो, आप देख रहे हो उस इंसान की लाइफ में क्या चल रहा है, एडिक्शंस होती है, एक, एक ऑब्सेशन होती है, तो डेफिनेटली उस चीज़ से आपको फ्री करना है अपने आप को, ठीक है? क्योंकि जो डेस्टिनी में लिखा है वही मिलेगा। At the end of the day आपको वही मिलेगा जो डेस्टिनी में है। सो सरेंडर कीजिए इस रिलेशनशिप के लिए, स्पेशली जब ये सोलमेट और ट्विन फ्लेम होते हैं। If we are meant to be together, मतलब आपका कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है, तो डेफिनेटली आप यूनियन में ज़रूर आओगे, कोई भी नहीं रोक सकता इस यूनियन को। लेकिन अगर आ, इस वक्त रिलेशनशिप टफ सिचुएशन से गुजर रहा है, कोई और पर्सन भी इन्वॉल्व है, फैमिली इन्वॉल्व है और इश्यूज़ इन्वॉल्व हैं, तो फिर वो कार्मिक बन जाता है, वो और इश्यूज़ इन्वॉल्व हो जाते हैं, ठीक है? वो ईजी नहीं होता, सिर्फ दो लोगों की बात नहीं होती है, फिर सब लोगों की बात होती है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या है आपके रिलेशनशिप में, या आपका पार्टनर नेक्स्ट क्या एक्शन लेगा, नेक्स्ट क्या है आपके रिलेशनशिप में, अब नेक्स्ट क्या होगा आप दोनों के दरमियान में, ये रिलेशनशिप किस तरफ जा रहा है और इस इस इंसान इस रिलेशनशिप की डेस्टिनेशन क्या है, क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। So we have D D Ms and double tap like. So Instagram पे कांटेक्ट करेंगे, काफ़ी सारे लोग आपके पार्टनर डीएम करेंगे, आपको मैसेज करेंगे इंस्टाग्राम पे, या आप ऑलरेडी इनके साथ मैसेजिंग कर रहे हो, ठीक है। बहुत जल्द आपको मैसेज रिसीव होगा अपने पार्टनर की तरफ से, स्पेशली ऑन इंस्टाग्राम, जो लोग इंस्टाग्राम पे हैं। We have a sneaky, आपके पार्टनर हो सकता, अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हो तो हो सकता है आपका पार्टनर इंस्टाग्राम पे कुछ स्नीकी एक्टिंग कर रहा है, ठीक है, विद अ स्नीकी कार्ड। हो सकता है आपका पार्टनर इंस्टाग्राम पे फ्लर्टिंग कर रहा है, बहुत सारी लड़कियों से या लड़कों से बात कर रहा है, आपको शायद पता भी नहीं है क्योंकि ये हिडन है, डीएम में हो रहा है, मैसेजेस में हो रहा है। तो स्नीकी हो सकता है ये इंसान, मतलब आएगा फिर चला जाएगा, आएगा चला जाएगा, इस तरह की सिचुएशन हो सकती है। तो आप ट्रस्ट नहीं कर सकते इस इंसान पे जब तक ये इंसान आपको आ, कुछ सीरियस आपको देगा नहीं, क्योंकि अगेन यहाँ पे डिसेप्शन है, तो हो सकता है आपका पार्टनर आपसे कुछ छुपा रहा हो। और यहाँ पे डबल कंफर्मेशन है कि हो सकता है इस इंसान की लाइफ में बहुत सारी ऑप्शंस और आपको पता भी ना हो। इट्स वेरी डिफ़िकल्ट, ठीक है, स्पेशली जब आप प्लेयर टाइप ऑफ लड़की या लड़के के साथ डील करते हो जिनके पास बहुत सारी ऑप्शंस होती हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है love is in the air, लेकिन यहाँ रिवर्स आया है, तो इसका मतलब अभी आपका पार्टनर शायद लव से भाग रहा है, रिलेशनशिप से भाग रहा है, लेकिन मैसेज ज़रूर करेंगे, डीएम ज़रूर करेंगे, बात ज़रूर करेंगे। आपको लव चाहिए, वो लव से भाग रहे हैं, इसलिए इमोशनली विदड्रॉन है क्योंकि उनका फोकस कहीं और है।
नेक्स्ट कार्ड इज़ एडवाइस। तो हो सकता है आपको एडवाइस की ज़रूरत है, या ये इंसान अपने फ्रेंड्स की तरफ जाएगा एडवाइस के लिए कि मैं क्या करूँ, मुझे क्या करना चाहिए इस वक्त, या ये इंसान आपके पास भी आ सकता है किसी न किसी एडवाइस के लिए कि उनको क्या करना चाहिए इस वक्त, या रिलेशनशिप में आगे क्या करना चाहिए हम दोनों को, ठीक है। या आपको किसी एडवाइस की ज़रूरत है डेफिनेटली। अगर ये इंसान प्लेयर है, स्नीकी है, सीरियस नहीं है, इमोशनली आपको वो चीज़ नहीं दे रहा जो आपको चाहिए, आपसे भाग रहा है, इमोशनली भाग रहा है, ठीक है, कोई लव के मैसेजेस नहीं है, कभी आता है कभी बात करता है, कभी जवाब देता है कभी नहीं देता, तो आपको समझ जाना चाहिए ये इंसान स्नीकी है, मतलब रिलेशनशिप को लेकर सीरियस नहीं है, स्पेशली आपके साथ। क्योंकि जो सीरियस होगा वो आपको इमोशनली अवेलेबल होगा, आपसे बात करेगा, उसको आपकी केयर होगी, आपको उसकी केयर होगी। तो शायद आपको एडवाइस की ज़रूरत है इस रिलेशनशिप को लेके। We have in it to store. ये इंसान डेफिनेटली स्टोर करना चाहता है, क्योंकि मुझे लगता है कि इस इंसान को ये लगता है कि आपको भी वहाँ पे होना चाहिए, मुझे गोल करना है, मुझे एक डेफिनेटली हर इंसान मेरी लाइफ में होना चाहिए। तो ये इंसान फिर आपकी लाइफ में आएगा, मैसेज करेगा आपको, ताकि आप इस इंसान की डेफिनेटली एनर्जी में रहो। ये इंसान काफ़ी टॉक्सिक भी हो सकता है, नार्सिसिस्टिक भी हो सकता है, मतलब इस इंसान को अच्छा लगता है जब भी आप इस इंसान को वो एनर्जी देते हो, लेकिन बदले में ही आपको वो नहीं दे रहा, तो टॉक्सिक हो सकता है ये इंसान। वी हैव इंट्यूटिव इंसाइट्स या एडवाइस एंड इंट्यूटिव इंसाइट्स। तो आप में से काफ़ी सारे लोग इंट्यूशंस को अपने फॉलो कीजिए, या कोई इंट्यूटिव फ्रेंड या गाइड आपको, आपको हेल्प कर सकता है कि आपको इस वक्त क्या करना चाहिए इस रिलेशनशिप को लेके, ख़त्म करना चाहिए, मूव ऑन करना चाहिए, आ, या we have affairs and connection. तो ये इंसान डेफिनेटली कुछ ना कुछ कर रहा है आपकी पीठ पीछे, इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे अफेयर्स चल रहे हैं इस इंसान के। ये इंसान स्नीकी हो सकता है, बहुत सारी लड़कियों से या लड़कों से बात कर रहा है। अगर लड़की है तो लड़कों से बात कर रही है, और अगर लड़का है तो बहुत सारी लड़कियां हैं, आपको शायद पता भी नहीं है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है ये इंसान चेंज हो गया है तो ये आपकी बेवकूफ़ी होगी बहुत बड़ी, क्योंकि ये इंसान ऐसे ही रहेगा। तो शायद आपको आगे मूव ऑन करना चाहिए, एक ऐसा इंसान ढूंढना चाहिए जो आपको लव भी दे सके, आपकी केयर भी कर सके और प्रोटेक्ट भी कर सके आपको। The next card is reminders. यहाँ, यहाँ पे फीचर्स हैं, तो आप हो सकता है आपके स्पिरिट गाइड्स आपको कुछ ना कुछ मैसेज ज़रूर दे रहे हैं, उनको सुनिए, उनको गाइड, अपने गाइड्स को सुनिए, वो आपको किसी ना किसी तरह से गाइड करें, आपको बता रहे हैं क्या आपके लिए ठीक है क्या नहीं ठीक है। तो लिसन टू योर इंट्यूशन, अपनी इंट्यूशन भी सुनिए और ख़ुद को भी पता होना चाहिए कि क्या सही है मेरे लिए, क्या गलत है। Um, देखते हैं कि अब मज़ीद आप लोगों के रिलेशनशिप में क्या होने वाला है। मुझे डेफिनेटली नज़र आ रहा है आप में से काफ़ी सारे लोग इस टॉक्सिक पर्सन को छोड़ोगे और न्यू लव की तरफ जाओगे, जो इंसान न्यू, न्यू बिगनिंग की तरफ जाओगे, जो आपको लेके सीरियस होगा। The next card is dreams. या आपको डेफिनेटली ड्रीम्स और रिमाइंडर्स, तो मुझे लगता है आपको डेफिनेटली आपके जो गाइड्स हैं वो आपको ड्रीम्स में बता रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए। Pay attention to your dreams, अपने ड्रीम्स पे फोकस कीजिए, आपको डेफिनेटली गाइड किया जा रहा है। आपके स्पिरिट गाइड्स, आपके एंसेस्टर्स, एंजल्स, आपकी डिसीज्ड वन जो आपके लॉस्ट वन हैं, शायद वो आपको किसी ना किसी तरह से मैसेज, अ, वो बता रहे हैं इस इंसान के बारे में भी, ये जो इंसान आपकी लाइफ में आने वाला है उस इंसान के बारे में भी। क्योंकि मुझे ज़्यादातर लोगों के लिए लगता है कि आपका कार्मिक पार्टनर है। आपको लेसन सीखना है कि रिलेशनशिप कैसे चलते हैं, सीरियस रिलेशनशिप क्या होते हैं। इस इंसान के साथ आप सीरियस नहीं हो सकते, ये इंसान आपके साथ सीरियस नहीं होगा कभी भी, ठीक है। ये आएगा जाएगा, आएगा जाएगा, ये हमेशा एक पेनफुल साइकिल रहेगा इस स्नीकी पर्सन के साथ। और हमारे पास है गॉसिप या ट्राई अगेन या लुक एट दिस, ये इंसान डेफिनेटली फिर आएगा और ट्राई अगेन, फिर ट्राई करेगा, ट्राई करेगा, ट्राई करेगा, push and pull, push and pull. ये एक ड्रामा चल रहा है, जैसे एक मूवी चल रही है गॉसिप, ठीक है। और हो सकता है इस इंसान के फ्रेंड्स भी इस इंसान को ये चस्के उठा रहे हों, ये गॉसिप्स देख रहे हों कि भी आप दोनों के दरमियान में क्या चल रहा है, या आपकी फ्रेंड्स भी चस्के उठा रही हैं आपके कि आप दोनों के रिलेशनशिप में क्या चल रहा है। फ्रेंड्स इन्वॉल्व हैं यहाँ पे, जो ये लोग गॉसिप ले रहे हैं आप दोनों के रिलेशनशिप को लेके, ठीक है। ट्राई अगेन, ये इंसान फिर आएगा, फिर ट्राई करेगा और आप फिर ट्राई करोगे इस इंसान को वो करने के लिए, ठीक है। ये इंसान डेफिनेटली आपके लिए ठीक नहीं है। ये जो भी टॉक्सिक इंसान है, आपको न्यू लव का वेट करना चाहिए, जो इंसान आपके रिलेशनशिप की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले। शायद आपको किसी मैच्योर इंसान की तरफ जाना चाहिए, या क्विकस्टर, ये हो सकता है इंसान को कोई सेक्सुअल अफेयर भी चल रहे हैं, ठीक है। ये इंसान सेक्सुअली भी किसी के साथ अटैच हो सकता है, बहुत कुछ चल रहा है आप, आपसे पीछे भी बहुत कुछ अफेयर चल रहे हैं, ठीक है, आपको शायद नहीं पता। And we have big baby, या ये इंसान काफ़ी इमेच्योर है, जैसे मैंने आपसे कहा, जितना भी एज में हो सकता है ये इंसान आपको बच्चा ही नज़र आएगा और बच्चों वाली हरकतें ही करेगा, बहुत इमेच्योर हो सकता है। तो आपको डेफिनेटली एक ऐसे इंसान की तरफ जाना चाहिए जो एम्परर हो, जो अपने रिलेशनशिप को लेके आपकी लाइफ में बैलेंस लेके आए, स्टेबिलिटी लेके आए, आपको वो चीज़ दे जो आपको चाहिए, जो आप डिज़र्व करते हो। आपको एक मैच्योर इंसान की तरफ जाना चाहिए। ये इंसान जो भी है ये ठीक नहीं है आपके लिए। तो चॉइस आपकी है, आपको इस इंसान के साथ फिर जाना है या इसी साइकिल में जाना है, या आपको एक ऐसा इंसान चाहिए जो मैच्योर हो रिलेशनशिप को लेके, जो आपको लेके सीरियस हो, जो आपको लव भी दे, आपकी रिस्पेक्ट भी करे, ठीक है। या ऐसा इंसान चाहिए जो हमेशा आपकी लाइफ में एक ड्रामा ही करिए, एक ड्रामा ही चल रहा है, एक सीन चल रहा है इस बिग बेबी के साथ, ठीक है। ये इंसान बच्चों की तरह हमेशा आपके पास आएगा और बच्चों की तरह आपको छोड़ के जाएगा। ये इंसान कभी बड़ा नहीं होगा, स्नीकी है इंसान, बहुत सारी चीज़ें छुपी हुई भी हैं, आपको शायद नहीं पता, बहुत बाद में पता चलेगा। सो बी केयरफुल, ठीक है। सेंडिंग you love और डिस्टेंस, या काफ़ी सारे लोगों के लिए इस इंसान के पास मैंने आपसे कहा, आपके पास शायद ऑप्शंस हैं या इस इंसान के पास बहुत ऑप्शंस हैं। सो बी केयरफुल, ठीक है। अपने आप को फूल मत बनाइए अगर आपको ऑलरेडी पता है कि ये इंसान ठीक नहीं है, आपको ऑलरेडी कुछ शक हो रहा है इस इंसान के ऊपर, ठीक है। Wants their cake and eat it too, ये खुद ब खुद कार्ड निकला है, wants their cake and eat it too, या उनको आप भी चाहिए उनकी लाइफ में और ये सारे ऑप्शंस भी चाहिए इस इंसान को, इस, इस इंसान को, ठीक है। इस इंसान को सब कुछ चाहिए लाइफ में, आप भी चाहिए क्योंकि आप वहाँ रहो इस इंसान के तलवे चाटने के लिए, इस इंसान के हमेशा डीएम में, मैसेज में, कॉल में, क्योंकि उसे मैंने कहा ना आपसे, इस इंसान को अच्छा लगता है कि आप वहाँ पे हो, because this person likes it. आप वहाँ पे हमेशा एक बैक कर रहे हो, इस इंसान से मांग रहे हो कि मुझसे लव करो, मुझसे बात करो, चैट क्यों नहीं करते, ये नहीं करते। उस इंसान वो एक डेफिनेटली एक नार्सिस्टिक इंसान होता है, उस इंसान को ये चीज़ें पसंद होती हैं।
और वो इंसान किसी के रिलेशनशिप पे और मतलब उनको किसी के इमोशंस का कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो मैच्योर नहीं है इमोशनली, राइट। लेकिन इस इंसान को केक भी चाहिए, मतलब केक मतलब अदर ऑप्शंस भी चाहिए, सब कुछ चलता रहे, पीठ पीछे आपको भी पता ना चले, और आप भी चाहिए लाइफ में। This is disgusting, kick this person ass. अगर ये इंसान वापस भी आता है तो इस इंसान को एक्सेप्ट नहीं करना, ये इंसान आपके लिए ठीक नहीं है, ठीक है। और आपको खुद अपने इंट्यूशंस को सुनना है, क्योंकि मुझे यहाँ पे ऑलरेडी पता चल रहा है कि आपको इंट्यूशंस बता रहे हैं आपके, आपके गाइड्स, आपके स्पिरिट गाइड्स, आपके ड्रीम्स आपको ऑलरेडी बता रहे हैं कि क्या ठीक है आपके लिए, क्या करना चाहिए आपको। प्लीज़ बी मैच्योर। अगर आप भी मैच्योर नहीं होगे तो आपको हमेशा इसी इमेच्योर रिलेशनशिप से डील करना पड़ेगा। और आपके लिए डेफिनेटली एक मैच्योर इंसान है और आप बहुत जल्द इस इंसान को मिलोगे। वो आपसे एज में बड़े भी हो सकते हैं, ठीक है, तो या इमोशनली स्ट्रांग इंसान होगा, ठीक है। तो ये है आपका रियल पार्टनर और ये है फेक पार्टनर। चूज़ आपको करना है कि आपको क्या करना है, ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। So this is your reading, um, और हम मिलेंगे नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।